हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं एवं सोजद परता अधिकारी डॉक्टर हेमन कुमार जाखट के सुपर्विशन में ये काम्यावी सिर्यारी थाना अधिकारी सुरेश सानन को मिली मीडिया को दी हुई जानकारी के अनुसार शाते चोर गिरों के दो शाते चोर को पुलिस ने CCTV फुटेज अपरादे कति वीदियों एवं अनुसंदान के द्वारा पकड़ने में काम्यावी पाए पुलिस ने मीडिया को बताया कि शाते चोरों ने सोज़त सुपरविशन के पांच थानों में नौ बड़ी चोरियों की वारदात करना कभूल किया मात्र बहत्तर घंटे में महिला कंठी चोरी की वारदात का परदाफाश किया जला पुलिस सदिक्षक राहुल कोटोगी के निर्देश से पुलिस द्वारा चलाये जा रहे इस विशेष अभियान के अंतरगर शेत्र में बढ़ रही चोरियों की वारदातों पर लगाम लगाने के लिए अभियान चलाये जा रहा इसके तहट से रियारी थाना अधिकारी सुरेश सारंद वारा दो शातिर चोरों को गिरफतार किया गया जिनको आज मारवान जंक्षन यायलम में पेश किया जाएगा तो वहें कंट्री चोर गिरों का परदाफांश होने पर सोजर सुपर्विशन वरता अधिकारी एबन थाना अधिकारी का अभार ब्रक्त किया गौर तलब रहे कि सुनसान और अकेली देख औरतों के साथ ये शातिर चोर लूट माल की घटना को अंजाम देते थे पांच थानों में नौ बड़ी चोरियों की वालगात इन शातिर चोरों ने कबूला पुलिस गिरफतार चोरों की निशान देए पर चोरी किया माल गेहने बरामत की प्रयास में जुटी है जागरुक TV के संवाधता से बात करते हुए सोज़ डिवाइस्पी रॉक्तर हेमन कुमा जाखडेनों ने ये कहा तेनां कुमनीज नौंबर को गुडा मोक्यम सिंग में एक महिला के बोलुक की घटना होई थी जिसमें क्योंकि ये सोज़ सर्गिल में आठ साथ वार्दाते होगी थी आठ साथ महीने में और हम काफी इसमें महिनत कर रहे थे लेकिन कुछ प्रॉक पर कहीं कुछ रिजल्ट नहीं मिल पारा था इस गटना के बाद स्रीमान एसपी साब को निवेजन किया तो स्रीमान एस सब में इस वार्दात में बबलूर्फ आसिफ और लठीफ नाम के दो लड़के हैं सोज़ दोड़के वो ट्रेस आउट होए उन्हें कूस्ताज करने पर उन लोगों ने पिछले नो-दस महिने में नो वार्दात हैं कबूल की हैं जागरूक टिवी केले सोज़त्स्य बाबूलार पवार की रिपोर्ट